हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? बहुत अच्छे होंगे ऐसी उम्मीद और आशा के साथ में आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं psychology विषय के बारे में। आपको पता है कि psychology विषय सबके लिए लगभग कठिन सा रहता है, तो इसमें हम आपको बहुत सरल तरीका से उसको समझाने की यहाँ कोशिश करेंगे। जो भी आपके लिए टॉपिक्स जो बहुत कठिन लगते हैं उनको हम बहुत ही अच्छे प्रैक्टिकल ढंग से आपको व्यवहारिक उदाहरणों के माध्यम से आपको समझाएंगे। दोस्तों, जितने ज़्यादा उदाहरण से आप समझोगे उतना ही आपको वो topic क्लियर होगा दोस्तों। और आज जो भी पेपर में प्रश्न आते हैं, आजकल जितने भी एग्जाम्स होते हैं वहां पर आपको इसी प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं कि हमारे आसपास में क्या हो रहा है, उसी में से आपसे प्रश्न बना करके पूछते हैं, प्रैक्टिकली आपसे पूछते हैं आपको कितना समझ में आया है, आपको कितना बोध हुआ है उस चीज़ के बारे में, अधिगम कितना आपने किया है उस टॉपिक से, उसी से संबंधित आपसे प्रश्न पूछे जाते हैं। आजकल वो वाले प्रश्न नहीं आते कि आपने कितना रट्टा लगाया है, उसके हिसाब से तो बहुत कम प्रश्न आपके पूछे जाते हैं दोस्तों। इसलिए बहुत अच्छे से क्लियर करना है, एकदम अच्छे से समझाएंगे आपको, बहुत सरल तरीका से समझाएंगे। जो भी विद्यार्थी पढ़ना चाहता है संस्कृत और उसके साथ में मनोविज्ञान, ये दोनों आपको पूरा हम करवाएंगे यहाँ पर। और टेस्ट सीरीज आपके लिए बहुत जल्दी हम स्टार्ट करने वाले हैं, वो भी ऑनलाइन आप टेस्ट दे सकते हैं, सारा कुछ आपको सारे सब्जेक्ट के टेस्ट वहां पर मिलेंगे दोस्तों। दोस्तों फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए, क्योंकि इस पर लेकर आएंगे आपको हम सारी जानकारी, जो भी हमने आपको बताया संस्कृत, psychology और जो भी टेस्ट सीरीज है, ये सारा कुछ आपको मिलेगा यहाँ पर, बिल्कुल सब कुछ फ्री मिलेगा दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। आज का हमारा पहला यूनिट हम इसमें स्टार्ट करने वाले हैं। आज हम बात कर रहे हैं बाल विकास। चलिए दोस्तों, बिना किसी लंबी भूमिका के हम आज स्टार्ट करते हैं रीट के विद्यार्थियों के लिए हम psychology का ये मैटर स्टार्ट कर रहे हैं। आज का हमारा जो वीडियो है वो बाल विकास से संबंधित रहेगा दोस्तों। इसमें हम आपको मोस्ट जो आपके फैक्ट हैं बाल विकास के इतिहास से संबंधित, उनकी हम बात करेंगे दोस्तों। आपको बहुत अच्छे से बिल्कुल एक एक सीक्वेंस में, बिल्कुल क्रम से हम आपको एक एक पॉइंट बताएंगे और जहां से प्रश्न आपके बनते हैं वो सारी चीज़ें आपको हम बताते चलेंगे दोस्तों। और जो भी मैटर होगा आपको बहुत अच्छा हम उपलब्ध करवाने की कोशिश करेंगे। आपके जो राजस्थान बोर्ड की तरफ से आपकी psychology की ग्यारहवीं और बारहवीं की जो किताबें चलती हैं उनका मैटर भी यहाँ आपको बता दिया जाएगा दोस्तों। तो चलो स्टार्ट करते हैं। बाल विकास का इतिहास हम आपको बता रहे हैं। तो देखिए, जैसे कि हमने यहाँ पर आपको लिखा है, बाल विकास के इतिहास में सबसे पहले जो आपको जानकारी याद रखनी है वो है, यहाँ देखो एक एक फैक्ट की हम बात करेंगे। सबसे पहले तो आप ये समझ गए होंगे कि भाई बाल विकास जिसकी हम बात कर रहे हैं वो आखिर है क्या। तो बाल विकास के अंदर किसका अध्ययन होता है, बाल विकास में क्या महत्वपूर्ण तथ्य हैं, बाल विकास की प्रसिद्ध परिभाषाएं कौन कौन सी हैं, इससे संबंधित पुस्तकें कौन कौन सी हैं, ये सब आपको बताएंगे और एग्जाम में जो आ सकती हैं वो भी आपको बताएंगे। तो देखो, सबसे पहले याद रखना है कि बाल विकास की सबसे पहली जानकारी रिपब्लिक नामक पुस्तक से होती है।
ये आपको ध्यान में रखना है सबसे पहले कि जो बाल विकास है जिसकी हम बात कर रहे हैं, ठीक है, जो आपके सिलेबस में है, पहली यूनिट है, इसकी सबसे पहली जो जानकारी है वो हमें रिपब्लिक नामक एक पुस्तक है यहाँ से मिलती है दोस्तों, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि सबसे पहली जो जानकारी है वो कहाँ से हमें प्राप्त होती है, रिपब्लिक नामक पुस्तक से प्राप्त होती है, जिसकी रचना प्लेटो ने 427 से 344 ईस्वी में की है। तो आपको आगे याद रखना है कि इसकी रचना यानी कि रिपब्लिक नामक जो पुस्तक है इसकी रचना प्लेटो ने की है और इसमें सबसे पहले हमें ये जानकारी मिलती है बाल विकास से संबंधित, ठीक है। आगे लिखते हैं कि इन्होंने स्वीकार किया कि बाल्यावस्था के प्रशिक्षण का प्रभाव बालक के बाद की व्यावसायिक दक्षताओं और समायोजन पर पड़ता है। कितनी सुंदर बात कही है, आपको बस समझना है। psychology में सबसे जो महत्वपूर्ण बात है वो है उस चीज को समझना, उस कंसेप्ट को समझना। वो यदि आप समझ जाते हैं तो आप बिल्कुल अच्छे से कर पाओगे। तो इसमें लिखा है कि बाल्यावस्था के प्रशिक्षण का प्रभाव, यानी बाल्यावस्था में हम जो भी प्रशिक्षण बच्चों को देते हैं, जो भी उनको हम सिखाते हैं, जो भी हम उनको बताते हैं, वो एक प्रकार की उनकी ट्रेनिंग है, उसी को हम प्रशिक्षण कह रहे हैं, ठीक है। तो वो कह रहे हैं कि बाल्यावस्था का जो कुछ भी हमने प्रशिक्षण उनको दिया है, उस प्रशिक्षण का जो प्रभाव है वो बालक के बाद की व्यावसायिक दक्षताओं, बाद में जब वो बालक आगे जाता है अगली अवस्थाओं में, किशोर अवस्था में मानो, प्रौढ़ अवस्था में मानो, अन्य आगे जितना जितना भी उसका समय है, उधर जो व्यावसायिक उसकी दक्षता होंगी उनके अंदर भी वो प्रशिक्षण ट्रांसफर होता है और इसके अलावा समायोजन पर भी उसका प्रभाव पड़ता है। मतलब व्यावसायिक दक्षताओं और समायोजन दोनों पर उसका प्रभाव पड़ेगा। तो कहने का मतलब हम बाल्यावस्था में जो प्रशिक्षण देंगे वो आगे भी उनको प्रभावित करता है, ऐसा यहां पर लिखा है। तो सबसे पहले आपको फैक्ट याद रखना है कि बाल विकास की सबसे पहली जानकारी रिपब्लिक नामक पुस्तक से मिलती है, जिसकी रचना किसने की है दोस्तों, प्लेटो ने की है, ठीक है। इसके बाद में आगे देखिए, आगे है इसमें बहुत ही मोस्ट मतलब फैक्ट है आपका, इसको अच्छे से याद रखना है। लिखते हैं कि सत्रहवीं सदी में सन 1628 में कमेनियस ने इटली में छोटे बच्चों की शिक्षा के लिए स्कूल ऑफ इन्फेंसी नामक संस्था स्थापित की। ये भी आपको फैक्ट बहुत अच्छे से याद रखना है। तो आपको याद रखना है सत्रहवीं शताब्दी में, सन याद रखो तो आप 1628, ठीक है, सत्रहवीं शताब्दी में यानी कि 1628 में कमेनियस ने, कौन है नाम याद रखना है, कमेनियस, कमेस, कमेनियस ने इटली में छोटे बच्चों की शिक्षा के लिए एक स्कूल या फिर ऐसे मान लो कि एक संस्था खोली, उसका नाम रखा उन्होंने स्कूल ऑफ इन्फेंसी। ये आपको ध्यान में रखना है, आपको याद रखना है स्कूल ऑफ इन्फेंसी उन्होंने एक संस्था खोली। इसमें इन्होंने धनी आय वर्ग के बच्चों के विकास की जानकारी प्रस्तुत की। अब इस संस्था में इन्होंने क्या किया, में इन्होंने धनी आय वर्ग के बच्चों के विकास की जानकारी प्रस्तुत की। इसमें केवल इन्होंने उन बच्चों के विकास की जानकारी प्रस्तुत की जो धनी आय वर्ग के थे, ठीक है। इसमें निर्धन आय वर्ग के और जो सामान्य थे, मध्यम, उनके बारे में यहां पर नहीं बताया गया। यहां पर बताया गया धनी आय वर्ग के जो बच्चे थे उनके विकास की जानकारी यहां पर प्रस्तुत की गई थी, किस प्रकार से उनका विकास होता है, किस प्रकार से क्रम के हिसाब से विकास चलता है, यानी सारी जानकारी वहां पर बच्चों के विकास की दी गई है। तो याद रखना है सत्रहवीं शताब्दी में यानी कि 1628 में कमेनियस ने इटली में छोटे बच्चों की शिक्षा के लिए एक संस्था खोली जिसका नाम है स्कूल ऑफ इन्फेंसी। याद रखना बहुत ही मोस्ट फैक्ट है ये, ठीक है। एक एक चीज को हम फैक्ट को क्लियर करते हैं, उसके बाद में आपको बहुत ही अच्छे से हर चीज को समझेंगे ट्रिक के साथ में। आगे देखो सोलह में कमेनियस ने अपनी एक प्रसिद्ध पुस्तक है, उसका नाम है ऑर्विक विक्टस। याद रखना है आपको, बहुत ही सुंदर बात है, बहुत ही मोस्ट फैक्ट है ये, याद रखना है आपको। इनकी पुस्तक थी कमेनियस की ऑर्विक्स विक्टस, यानी कि नैतिक आचरण, हिंदी में इसको हम नैतिक आचरण कहते हैं। इसमें सभी वर्गों के बालकों के बाल विकास की जानकारी प्रस्तुत की। अब देखो दो बात याद रखनी है, एक तो उन्होंने संस्था खोली स्कूल ऑफ इन्फेंसी, उसके अंदर तो उन्होंने सिर्फ धनी आय वर्ग के बच्चों के विकास की बात की, ठीक। उसके बाद में इनकी एक प्रसिद्ध पुस्तक थी जिसका नाम है ऑर्बिक्स विक्टस, इसके अंदर इन्होंने सभी वर्गों के बालकों के विकास की बात की है, यानी सभी वर्ग इसमें आ जाते हैं। ऐसा नहीं कि केवल धनवान वाल जो लोग हैं उनके पास बहुत पैसा है, ऐसे बच्चों की यहाँ पर विकास की बात नहीं की है, सभी इसमें सारे आ गए, ऑल ओवर सभी वर्ग आ गए इसमें, चाहे वो गरीब है, अमीर है, मध्यम है, सामान्य, कुछ भी है, सभी बच्चों के विकास की यहाँ पर इन्होंने बात की है। तो आपको दो फैक्ट याद रखने हैं कमेनियस से संबंधित। एक तो याद रखना है स्कूल ऑफ इन्फेंसी और इनकी एक प्रसिद्ध पुस्तक ऑर्बिक्स विक्टस, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना। ये बात हो गई सत्रहवीं शताब्दी की। अब हम चलते हैं दोस्तों अठारहवीं शताब्दी में। अठारहवीं शताब्दी में आपको क्या फैक्ट याद रखना है, चलिए हम देखते हैं। तो अठारहवीं शताब्दी में याद रखना है, अठारहवीं शताब्दी में बालक के विकास का प्रथम बार वैज्ञानिक विवरण 1774 में पेस्टोलॉजी ने प्रस्तुत किया। बहुत ही मोस्ट फैक्ट है ये, ठीक। आपको याद रखना है, आपके सामने प्रश्न आ सकता है कि बाल विकास का प्रथम बार वैज्ञानिक विवरण किसने प्रस्तुत किया और कब किया। तो कब किया, तो 1774 में याद रखना है, ठीक है, 1774 में किया। किसने किया, तो पेस्टोलॉजी याद रखना है, यानी पेस्टोलॉजी ने यह जो विवरण है, यानी कि वैज्ञानिक विवरण प्रस्तुत किया उन्होंने सबसे पहले, किसके विषय में, बालक के विकास के विषय में, ठीक है। इसके बाद में इन्होंने इसके बाद में याद रखना है कि इन्होंने यह विवरण अपने ही साढ़े तीन वर्षीय पुत्र पर बेबी बायोग्राफी के आधार पर प्रस्तुत किया। ऐसे समझ लो कि इन्होंने एक पुस्तक लिखी जिसका नाम है बेबी बायोग्राफी। उस बेबी बायोग्राफी के अंदर उन्होंने सब कुछ लिखा, अपने ही साढ़े तीन वर्षीय पुत्र का अध्ययन किया उन्होंने, ठीक है। उनकी हर गतिविधि को देखा, उनके आचरण को देखा, व्यवहार को देखा, उस सब गतिविधि व्यवहार जो भी कुछ उसने किया है वो सब कुछ उसमें लिखा। उसके बाद में निष्कर्ष निकाला, तो उसी को कहते हैं प्रथम बार वैज्ञानिक विवरण प्रस्तुत किया, और ये 1774 में किया, और ये किया पेस्टोलॉजी ने अपने ही साढ़े तीन वर्षीय बच्चे पर किया, क्योंकि दूसरे के बच्चे पे करेंगे तो संभव नहीं है ये, तो अपने ही साढ़े तीन वर्ष के बच्चे पर ये उन्होंने प्रैक्टिकल करके बताया है दोस्तों। तो ये आपको ध्यान में रखना है। आगे याद रखना है, इसीलिए पेस्टोलॉजी को बाल विकास की वैज्ञानिक विचारधारा का जनक एवं बाल मनोविज्ञान का उपजनक भी कहते हैं। ये भी याद रखना है आपको। क्या याद रखना है कि पेस्टोलॉजी को बाल विकास की जो मनोवैज्ञानिक विचारधारा है, ठीक। आगे हम बताएंगे कि जो मनोविज्ञान है वो दो विचारधाराओं में कैसे विभक्त हो जाती है। तो यहां बात कर रहे हैं कि जो वैज्ञानिक विचारधारा है, इस वैज्ञानिक विचारधारा के जनक की हम बात करें तो पेस्टोलॉजी का नाम आता है दोस्तों, ये जनक माने जाते हैं। और बाल विकास या बाल मनोविज्ञान के उपजनक की बात करें तो वो पेस्टोलॉजी है, यानी कि पेस्टोलॉजी को वैज्ञानिक विचारधारा जो है हमारे बाल विकास की उसके जनक कहते हैं और बाल मनोविज्ञान का उपजनक कहते हैं। ये आपको फैक्ट याद रखने हैं, ठीक। आगे देखते हैं, आगे आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज बता रहे हैं हम। देखिए, जर्मनी के चिकित्सक डॉक्टर टाइडमैन, ठीक है, टाइडमैन ने भी सत्रह सौ चौरासी में अपने बच्चों के मानसिक एवं शारीरिक विकास का निरीक्षण करके विवरण प्रस्तुत किया। अब देखो यहां पर टाइडमैन ने भी विवरण प्रस्तुत किया है सत्रह सौ चौरासी में, और इससे पहले जो विवरण प्रस्तुत किया है वो आपके पेस्टोलॉजी जी ने किया है, लेकिन दोनों में अंतर है। उन्होंने ऑल ओवर चीज देखी है पेस्टोलॉजी जी ने, लेकिन यहां पर जो टाइडमैन है इन्होंने जो विवरण प्रस्तुत किया है उन्होंने केवल दो फैक्टों पर बात की बच्चों की, एक तो मानसिक विकास पर और एक शारीरिक विकास पर। केवल दो फैक्ट थे, ये प्रश्न आ सकता है, ठीक है, किस किस पर उन्होंने निरीक्षण करके विवरण प्रस्तुत किया। तो मानसिक और शारीरिक विकास का निरीक्षण करके उन्होंने विवरण प्रस्तुत किया है। किसने? टाइडमैन ने। कब? सत्रह सौ चौरासी में। कहां की बात है? जर्मन की, ठीक। ऐसे आपको ध्यान में रखना है। तो हमने आपको क्रम से फैक्ट बताए हैं, अच्छे से याद रख लो, यहां से प्रश्न आएगा तो जरूर आपका सही होगा। बस एक बार सुन लीजिए वीडियो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इस पे हम सारी जानकारी आपको देंगे, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट नोट्स भी आपको उपलब्ध करवा देंगे, ठीक है। चलो अब देखो हम जो बात कर रहे थे कि भाई दो भागों में कैसे विभाजित हो जाती है, तो लिखते हैं कि 18वीं सदी में मनोविज्ञान दो अलग अलग विचारधाराओं के रूप में विभाजित हो जाती है। बिल्कुल सही बात है भाई, 18वीं सदी की बात है, ठीक। हमने आपको बताया सोलहवीं में क्या हुआ, सत्रहवीं शताब्दी में क्या हो रहा है। अठारहवीं शताब्दी के अंदर जो मनोविज्ञान है वो दो विचारधाराओं में विभाजित हो जाती है। पहली विचारधारा है वैज्ञानिक विचारधारा, ठीक है, इसके जो मुख्य हैं या समर्थक कह सकते हैं या जनक कह सकते हैं, ठीक है, या इसके प्रबल समर्थक कह सकते हैं, वो है पेस्टोलॉजी, ठीक। इसके बाद में दूसरा जो आपका विभाजन है या दूसरी आपकी धारा मान सकते हैं वो है दार्शनिक विचारधारा, ठीक, कौन सी है? दार्शनिक विचारधारा। तो इसके प्रमुख हैं आपके अरस्तु जी। तो दो प्रकार के विचारधाराओं में विभक्त हो जाती है हमारी मनोविज्ञान। एक है वैज्ञानिक विचारधारा जिसमें पेस्टोलॉजी का नाम याद रखना है, दूसरा है दार्शनिक विचारधारा जिसमें आपको अरस्तु का नाम याद रखना है, ठीक है। अब चलते हैं आगे, आपको बहुत ही मोस्ट फैक्ट बता रहे हैं आगे। आप देखिए, याद रखना है आपको 19वीं शताब्दी की बात कर रहे हैं अब। 19वीं शताब्दी में यानी कि अठारह सौ तिरानवे में अमेरिका में बाल अध्ययन आंदोलन की शुरुआत हुई। इस आंदोलन के जनक स्टैनली हॉल थे। ये आपका मोस्ट फैक्ट है, मोस्ट एग्जाम में जरूर आएगा और आया है, कई बार आ चुका है। तो याद रखना 19वीं शताब्दी में यानी कि अठारह सौ तिरानवे में, ईस्वी की बात करें तो अठारह सौ तिरानवे में अमेरिका में बाल अध्ययन आंदोलन की शुरुआत हुई। बाल अध्ययन आंदोलन स्टार्ट हो गया। इसके जनक जो हैं स्टैनली हॉल को माना जाता है, ठीक। ये याद रखना है कि बाल अध्ययन आंदोलन कहाँ शुरू, कहाँ स्टार्ट हुआ है, अमेरिका में हुआ, कब हुआ, अठारह सौ तिरानवे में हुआ, और इसके जनक किसे मानते हैं, स्टैनली हॉल को मानते हैं। ऐसे आपको ध्यान में रखना है। चलिए आगे देखते हैं। अब इसी से संबंधित स्टैनली हॉल जो थे इन्होंने दो समितियां बनाई, ठीक है। चलो देखते हैं स्टैनली हॉल ने दो समिति कौन कौन सी बनाई, चलो अभी देखते हैं। तो स्टैनली हॉल ने दो समिति बनाई दोस्तों, ये हमने समितियों के नाम लिखे। इन्होंने दो समितियों की स्थापना की, यानी कि स्टैनली हॉल जो बाल अध्ययन आंदोलन के जनक माने जाते हैं, इन्होंने दो समितियों का गठन किया, जिसका नाम देखो यहां लिखा हुआ है हमने। पहली समिति है एक तो आपकी चाइल्ड स्टडी सोसाइटी, एक नाम हुआ, दूसरी है आपकी चाइल्ड वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन। ये दो समितियों का आपको नाम याद रखना है, ठीक है। पहली तो याद रखना है चाइल्ड स्टडी सोसाइटी, दूसरा याद रखना है चाइल्ड वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है ना। ये आपको दो चीज याद रखनी है, सारी जो भी मोस्ट है वही हम बता रहे हैं यहां पर। आगे याद रखना, इन्होंने बाल विकास संबंधी अध्ययनों में प्रश्नावली विधि का प्रयोग किया। देखो कितनी अच्छी बात है, इन्होंने बाल विकास से संबंधित जो अध्ययन किया उसके अंदर प्रश्नावली का प्रयोग किया है, यानी प्रश्नावली के माध्यम से बाल विकास के बारे में यहां पर इन्होंने बात की है, ठीक है। तो ये हम याद रख पाएंगे। तो ऐसे हमें याद रखना है कि बाल विकास संबंधी अध्ययनों के अंदर प्रश्नावली का प्रयोग किसने किया, तो याद रखना है आपको किसने किया बताइए, हम्म, स्टैनली हॉल ने, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है ना।
जो भी फैक्ट है, जो भी मोस्ट है, वो सब आपको यहाँ हम बता रहे हैं। आगे देखते हैं क्या खास है इसमें। देखिए अब हम चलते हैं बीसवीं शताब्दी में। हम देखो यहाँ पर अठारहवीं शताब्दी, उन्नीसवीं शताब्दी इनकी बात कर चुके हैं। अब देखो हम यहाँ पर आपको सत्रहवीं, अठारहवीं और उन्नीसवीं शताब्दी की बात कर चुके हैं। अब हम बात कर रहे हैं बीसवीं शताब्दी। बीसवीं शताब्दी में बाल विकास का क्षेत्र अत्यंत व्यापक हो गया। अब देखो आपको पता है कि भाई धीरे धीरे जब कोई भी सब्जेक्ट या कोई भी विषय वस्तु हमारे सामने आती है तो धीरे धीरे उसका विकास होता है, उसमें व्यापकता आती है, धीरे धीरे उसका दायरा बढ़ता है, उसका क्षेत्र बढ़ता है, समझने वाले ज़्यादा होते हैं, समझाने वाले उसके ज़्यादा होते हैं, तो इसका मतलब उसका क्राइटेरिया बढ़ रहा है, मतलब अत्यंत व्यापक हो गया बीसवीं शताब्दी में। किसका? बाल विकास का जो क्षेत्र था, बाल विकास का जो एरिया था, वो धीरे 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 बढ़ता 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 बीसवीं शताब्दी में अत्यंत व्यापक हो गया। ठीक है, आगे याद रखना है, सन 1903 में बर्लिन में एक अंतरराष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया। ये आपको याद रखना है। 1903 की बात कर रहे हैं, सन 1903 में बर्लिन में एक अंतरराष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया। ठीक है, इसमें विश्व प्रसिद्ध बाल मनोवैज्ञानिकों को आमंत्रित किया गया। इसमें ही बाल विकास को बाल मनोविज्ञान नाम दिया गया, अर्थात बाल मनोविज्ञान की उत्पत्ति हुई। यानी इस अंतरराष्ट्रीय जो सम्मेलन बर्लिन में रखा गया 1903 में, यहां पर सभी जितने भी उस समय के प्रसिद्ध जो बाल मनोवैज्ञानिक हुआ करते थे उन सबको बुलाया गया वहां पर। और इसी सम्मेलन के अंदर बाल विकास को बाल मनोविज्ञान नाम दिया गया। मतलब हम कह सकते हैं कि बाल मनोविज्ञान की उत्पत्ति यहीं से स्टार्ट हुई है, यानी यहीं से उत्पत्ति मानी जाती है। ठीक है ना। अब इसके बाद में और सुनो आप, जो बहुत ही मोस्ट वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट हम कह सकते हैं, क्योंकि यहां से एग्जाम में प्रश्न आ चुका है, इसलिए मोस्ट। बीसवीं सदी में बाल मनोविज्ञान इतना प्रभावी विषय के रूप में उत्पन्न हुआ, बीसवीं सदी में बाल मनोविज्ञान इतना प्रभावी विषय के रूप में उत्पन्न हुआ कि अमेरिका के प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक क्रो एंड क्रो ने लिख दिया क्या कि बीसवीं शताब्दी बालक की शताब्दी है। ये परिभाषा दे दी क्रो एंड क्रो ने। ठीक है, अमेरिका के प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक हैं क्रो एंड क्रो। आप जब आगे पढ़ोगे तो सब जगह क्रो एंड क्रो जरूर मिलेगा, और क्रो एंड क्रो नाम से ही पता रख लेना आप, इसकी जितनी भी परिभाषाएं होंगी वो मोस्ट मानी जाएंगी। ठीक है, तो क्रो एंड क्रो ने क्या किया भाई, याद रखना है, इन्होंने एक परिभाषा दी कि बीसवीं शताब्दी बालक की शताब्दी है। ऐसा इसलिए कहा कि उन्होंने कही यहां जितना भी कुछ हो रहा था वो बालक को लेकर ही हो रहा था, बाल अध्ययन हो रहा था, बालक के विकास के बारे में बात कर रहे थे, अध्ययन के बारे में बात कर रहे थे, सब कुछ उन्हीं पर आधारित था और आगे भी होने वाला है। इसीलिए उन्होंने परिभाषा लिख दी कि बीसवीं शताब्दी बालक की शताब्दी है, याद रखना है, याद रखना है, परिभाषा क्रो एंड क्रो ने दी है। ठीक है, ये रीट में एग्जाम में पूछा जा चुका है। ठीक है, रीट और आरटेट में आ चुकी है ये सवाल।
इसके बाद में एक बात और याद रखें, यहां तक हम बात कर चुके हैं, अब हम थोड़ा सा आपको भारत के विषय में बता देते हैं। भारत में बाल विकास के अध्ययन की शुरुआत लगभग 1930 में मानी जाती है, ठीक है। तो बाल विकास की जो शुरुआत है भारत के अंदर हम बात करें तो 1930 में शुरुआत हुई है इसकी। कहाँ, कब हुई है? 1930 में, ये आपको याद रखना है। इसके अंदर जो मुख्य काम करने वाले लोग हैं, विशेष जिन्होंने कार्य किया है, उसमें दो व्यक्तियों का नाम आता है। एक तो गीजू भाई बदेका और दूसरा है तारा भाई मोडेक। ये आपको दो नाम याद रखने हैं, हालांकि ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट एक बात है कि भारत में बाल विकास अध्ययन की शुरुआत कब हुई है? 1930 में, ये आपको याद रखना, ये मोस्ट है। विशेष काम करने वालों में नाम आता है गीजू भाई बदेका और तारा भाई मोडेक का नाम आता है, ये आपको ध्यान में रख लेना है। तो हम एक एक फैक्ट की बात कर रहे हैं, इसके अलावा हम आपको आगे बता रहे हैं, अब कुछ मोस्ट फैक्ट हैं जो आपको प्रश्नों के हिसाब से बता रहे हैं, ठीक है, उनको भी देख लेते हैं। उसके बाद में हमारा आज का जो वीडियो है वो कंप्लीट हो जाएगा। इसमें केवल फैक्टों की बात की है हमने, तो मोस्ट फैक्टों में आपके कुछ और हैं, उनको भी देख लेते हैं, आपको बता देते हैं कि जहां जहां से प्रश्न बन सकता है उन सबको हमने यहां पर अच्छे से सीक्वेंस में सिस्टम सबको यहां पर सिस्टमेटिक तरीका से यहां पर आपको बताया जा रहा है। देखिए आगे लिखते हैं, रूसो की किस पुस्तक से उसके द्वारा बच्चों की शिक्षा के अध्ययन की जानकारी मिलती है? ये एक प्रश्न के रूप में हमने बनाए हैं। रूसो की ऐसी कौन सी पुस्तक है जिसके द्वारा बच्चों की शिक्षा के अध्ययन की जानकारी मिलती है? तो आपको याद रखना है, रूसो का जब नाम आता है, पुस्तक की बात की जाती है उस, तो उसमें आपको याद रखना है ईमाइल पुस्तक है। कौन सी पुस्तक है? ईमाइल, ठीक है। ईमाइल पुस्तक जो है ये रूसो की पुस्तक है। इस पुस्तक में बच्चों की शिक्षा के अध्ययन की जानकारी यहाँ से हमें प्राप्त होती है, ठीक है ना। आगे देखो, आगे है पहली बार किस पुस्तक में बालक की प्राथमिक शिक्षा एवं पाठ्य सामग्री को चित्रों के माध्यम से आकर्षक बनाया गया। देखो कितनी अच्छी बात है, यानी पहली बार किस पुस्तक में, ऐसी कौन सी पुस्तक है जिसमें पहली बार बालक की प्राथमिक शिक्षा, ठीक है ना, और पाठ्य सामग्री को चित्रों के माध्यम से आकर्षक बनाया गया, चित्रों के माध्यम से, तो वो पुस्तक है आपकी ऑर्बिक विक्टस। ये इसके बारे में हम आपको पहले भी बता चुके हैं, ऑर्बिक विक्टस, ठीक है। कौन है इसके लेखक आपको हम पहले ही बता चुके हैं, बताइए कमेंट करके बताना है इसका आंसर क्या होगा। ऑर्बिक विक्टस के लेखक कौन हैं, ठीक है। चलो आगे देखते हैं अगला फैक्ट, स्टैनली हॉल ने किस विधि से बाल विकास का अध्ययन किया? तो हम ये भी आपको पहले ही बता चुके हैं, स्टैनली हॉल ने जो बाल विकास का अध्ययन किया वो प्रश्नावली विधि, यानी हमने कहा कि प्रश्नावली विधि का इन्होंने प्रयोग किया बालकों के अध्ययन में, बाल विकास के अध्ययन में। ऐसे आगे देखते हैं, आगे है हमारा, देखिए यहां भारत में बाल विकास के अध्ययन की शुरुआत कहां से हुई? कोलकाता विश्वविद्यालय से हुई 1930 में, ये हम अभी आपको बता चुके हैं, ठीक है ना। तो यहां पर आपको याद रखना है कि भारत में बाल विकास के अध्ययन की जो शुरुआत है वो कोलकाता विश्वविद्यालय से हुई, 1930 में हुई। और इसमें मुख्य जो व्यक्ति थे काम करने वाले, उसमें हमने दो नाम आपको बताए थे, ठीक है, वो आपको याद होंगे, एक तो गीजू भाई और एक तारा भाई, ठीक है ना। अब आगे देखो, आगे अगला फैक्ट देखते हैं, गीजू भाई बदेका ने मॉन्टेसरी से प्रभावित होकर किस संस्था की स्थापना की? हम आपको गीजू भाई बदेका का नाम पहले ही बता चुके हैं। तो ये मॉन्टेसरी से प्रभावित होकर मॉन्टेसरी से प्रभावित होकर इन्होंने एक संस्था खोली जिसका नाम क्या है? तो याद रखना है बाल मंदिर संस्था, और इसकी स्थापना उन्होंने 1920 में की है। कब की है? 1920 में। ठीक, आगे देखते हैं। आगे है प्रथम बाल सुधार गृह की स्थापना कहाँ की गई? तो इसका उत्तर याद रखना है न्यूयॉर्क में अठारह सौ सत्तासी में। ठीक है, ये प्रश्न भी आपका बहुत बार आ चुका है। क्या है? बा-, प्रथम बाल सुधार गृह की स्थापना, जहां पर एक ऐसा आपको एक गृह होता है जहां पर जो बालक होते हैं, छोटे बच्चे, उनको रखा जाता है, एक प्रकार से जेल की तरह ही होता है, लेकिन वहां पर उनको एक सुधार का मौका दिया जाता है, यहाँ पर उनको सुधरने का अवसर मिलता है। ठीक है, जैसे ही वो सुधर जाते हैं, सही ट्रैक पर आ जाते हैं, तो उनको वहां से फिर फ्री कर दिया जाता है। तो प्रथम बाल सुधार गृह की स्थापना की गई थी न्यूयॉर्क में अठारह सौ सत्तासी में। ठीक है ना, आगे देखते हैं। बाल विकास से संबंधित गैसेल की पुस्तकें हैं, यानी बाल विकास से संबंधित जो गैसेल महोदय हैं, इन्होंने कौन-कौन सी पुस्तक लिखी हैं, ये मोस्ट हैं इसलिए हमने बताया है। तो दो पुस्तकें हैं इनकी, गाइडेंस ऑफ मेंटल ग्रोथ एक पुस्तक, गाइडेंस ऑफ मेंटल ग्रोथ, दूसरी पुस्तक इन्फेंसी एंड ह्यूमन ग्रोथ। तो पुस्तकों का याद रखना नाम, गाइडेंस ऑफ मेंटल ग्रोथ एक पुस्तक, दूसरी पुस्तक इन्फेंसी एंड ह्यूमन ग्रोथ, ये दो पुस्तक गेसेल महोदय की हैं। ठीक है, आगे देखते हैं। आगे एक प्रसिद्ध पुस्तक है mind of the child. Mind of the child जो पुस्तक है किसने लिखी है? तो याद रखना है प्रेयर ने लिखी है, ये हमारे प्रेयर महोदय ने लिखा है। प्रेयर महोदय की एक पुस्तक का नाम माइंड ऑफ द चाइल्ड. ठीक, इन्होंने माइंड के बारे में बात की है, चाइल्ड के माइंड के बारे में। और एक बहुत ही मोस्ट और लास्ट है, ये आपका एग्जाम में पूछ लिया गया है, क्या है? शिकागो में प्रथम बाल निर्देशन क्लिनिक किसने खोला? ठीक है, तो ये आपके एग्जाम में आ चुका है कि प्रथम बाल निर्देशन जो क्लिनिक है वो खोला गया, किसने स्टार्ट किया है? तो याद रखना है विलियम हिली ने, विलियम हिली। तो ये आपको याद रखना है, शिकागो में प्रथम बाल निर्देशन क्लिनिक किसने खोला? तो याद रखना है विलियम हिली ने खोला। तो ऐसे करके दोस्तों हमने यहाँ पर आपको बाल विकास से संबंधित जो भी फैक्ट थे इतिहास के विषय में वो सब की हमने बात की, बिल्कुल एक एक स्टेप बाय स्टेप हमने आपको बताया। तो आपको एक बार अच्छे से याद रखना है, अच्छे से सुनना है। बाल विकास की सबसे पहली जानकारी हमें रिपब्लिक से मिलती है, रिपब्लिक के लेखक प्लेटो हैं। उसके बाद में सत्रहवीं शताब्दी में कमेनियस ने एक छोटे बच्चों के लिए स्कूल ऑफ इन्फेंसी नामक संस्था खोली। उसके बाद में कमेनियस की एक प्रसिद्ध पुस्तक थी ऑर्बिक विक्टस, ठीक है। इसके बाद में याद रखना अठारहवीं शताब्दी में पहली बार वैज्ञानिक विवरण प्रस्तुत किया पेस्टोलॉजी जी ने। पेस्टोलॉजी ने जो विवरण प्रस्तुत किया ये अपने ही साढ़े तीन वर्षीय बालक पर बेबी बायोग्राफी के आधार पर किया। पेस्टोलॉजी को बाल विकास की जो वैज्ञानिक विचारधारा है उसका जनक कहते हैं और बाल मनोविज्ञान का उपजनक कहते हैं। इसके बाद में टाइडमैन ने भी बच्चों ये विवरण प्रस्तुत किया था, वैज्ञानिक विवरण जैसे पेस्टोलॉजी ने किया उसी प्रकार से, लेकिन उन्होंने दो फैक्टों पर बात की है, मानसिक और शारीरिक विकास। अठारहवीं शता अठारहवीं शताब्दी में अठारहवीं शताब्दी में मनोविज्ञान दो अलग अलग विचारधाराओं में विभक्त हो जाती है। वैज्ञानिक विचारधारा पेस्टोलॉजी को नाम याद रखना है, दार्शनिक विचारधारा अरस्तु का नाम याद रखना है। आगे याद आपको बताया था उन्नीसवीं शताब्दी के अंदर अमेरिका में बाल अध्ययन आंदोलन की शुरुआत हुई, जिसके जनक स्टैनली हॉल हैं। स्टैनली हॉल ने दो संस्थाएं खोली या समितियों की स्थापना की, चाइल्ड स्टडी सोसाइटी और चाइल्ड वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन। इन्होंने पहली बार विकास संबंधी अध्ययनों में प्रश्नावली का प्रयोग किया। बीसवीं शताब्दी में हम बात करें तो 1903 के अंदर बर्लिन में अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित हुआ, जिसमें सभी उस समय के प्रसिद्ध जो बाल मनोवैज्ञानिक थे उनको सबको बुलाया गया और वहीं पर बाल विकास को बाल मनोविज्ञान नाम दिया गया। बीसवीं शताब्दी में बहुत ज़्यादा ये विषय आपका चलन में आ गया। इस कारण से अमेरिका के प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक क्रो एंड क्रो ने एक परिभाषा दी कि बीसवीं शताब्दी बालक की शताब्दी है। भारत के अंदर बाल जो विकास है, भारत के अंदर बाल विकास के अध्ययन की शुरुआत 1930 में कोलकाता विश्वविद्यालय में हुई है। इसमें मुख्य विशेष जो जिन व्यक्तियों का नाम याद रखना है वो गिजू भाई बदेक और तारा भाई मोडेक का नाम याद रखना है। तो ऐसे करके हमने एक बार रिवीजन करवा दिया आपको, कंप्लीट याद रखना है आपको। और एक बात हमने लास्ट में बताई थी, प्रथम बाल निर्देशन क्लिनिक किसने खोला? विलियम हिली ने। इनमें से आपका जरूर प्रश्न बनता है, जरूर आ जाएगा प्रश्न आपके किसी भी एग्जाम में आप बैठ सकते हैं, चाहे वो सेकंड ग्रेड की एग्जाम दो, फर्स्ट ग्रेड की एग्जाम दो, रीट लेवल फर्स्ट सेकंड किसी की भी आप एग्जाम दो, ये सारे मोस्ट फैक्ट आपको बताएंगे। इसके बाद में हम जो भी आगे रहेगा मैटर, यानी कि इसकी परिभाषाएं कौन कौन सी हैं, ठीक है, और भी इसकी कुछ बुक्स होंगी तो वो भी बताएंगे, और इसके अलावा जो भी इसमें फैक्ट होंगे वो हम एक एक मतलब वीडियो में छोटा छोटा 40-45 मिनट की वीडियो में आपको हम बताएंगे दोस्तों, मोस्ट बताएंगे आपको। और जितनी भी परिभाषाएं जो भी है आपसे याद नहीं हो पाता है वो सब हम आपको ट्रिक के साथ में बताएंगे। बस आप हमें बताइए कि भाई ये चीज़ हमें समझ में नहीं आ रहा है, जो हमारे लिए कठिन है, वो हम उसको ट्रिक के साथ में आपको बहुत सरल तरीका से समझाएंगे, व्यवहारिक तरीका से, बिल्कुल एकदम आसान उदाहरणों के माध्यम से, चाहे कोई भी टॉपिक हो आपका, ठीक है ना दोस्तों। ये हमारे आज का टॉपिक कंप्लीट हो जाता है। आपसे नेक्स्ट टॉपिक में फिर बात करेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जयतु भारतम, जयतु संस्कृतम। धन्यवाद दोस्तों।